Hey guys welcome back to Shraddha gallery. चलिए बहुत ही बढ़िया टेस्टी रेसिपी बनाते हैं। चलिए फिर सबसे पहले हम तीखा पानी बनाएँगे। उसके लिए मैंने एक आम ले लिया है, कच्चा आम है, उसको इस तरह से काट कर मिक्सी के मसाले वाले जार में डाल दिया है। थोड़े से अदरक डालेंगे, एक मुट्ठी हरा धनिया डाला है और एक मुट्ठी है मैंने पुदीने के पत्ते डाले हैं। बहुत अच्छा फ्लेवर आता है पुदीने के पत्ते से। दो हरी मिर्ची है, थोड़ा सा हम पहले पानी डालकर बहुत अच्छी तरह से ग्राइंड करेंगे। मैंने ना एक दो चम्मच और पानी डालकर ना अच्छे से सॉफ्ट स्मूथ इस तरह से ग्राइंड कर लिया है। अब इसको ना पानी को हम अच्छी तरह से ना छान लेंगे। बिना छाने भी आप बना सकते हैं, पर छानेंगे तो अच्छा हमारा तीखा चटपटा पानी बनेगा। इसको मैंने इस तरह से छान लिया है। मिक्सी के जार में जो थोड़ा सा चिपका हुआ रहता है तो उसमें पानी डालकर ना इसी में डाल दीजिए और अच्छे से छान लीजिए। ये रेडी हो गया है। चलिए अब इसमें हम ना थोड़े से कुछ मसाले ऐड करेंगे। नॉर्मल नमक डाला है आधा चम्मच आधा चम्मच हम ब्लैक सॉल्ट डालेंगे। आधा चम्मच मैंने पानी पूरी मसाला डाला है, आधा चम्मच ही मैंने जीरा पाउडर डाला है। सारे मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और टेस्ट को बैलेंस रखने के लिए एक चम्मच मैंने शुगर ऐड किया है। थोड़ी सी हींग डाल देंगे। अब हम इसमें एक से दो ग्लास चिल्ड वाटर डालेंगे। देखिए, बहुत अच्छा कलर आया है और थोड़ा पतला ही पानी रहता है। आधा नींबू है, ये भी डाल दिया मैंने। आप डालना है तो डाल सकते हैं, नहीं तो नहीं डाले तो भी चलता है क्योंकि आम खट्टा ही था। और लास्ट में मैंने नमकीन बूंदी है, ये डाला है, ये आपको कोई भी किराना शॉप में मिल जाएगी। तो देखिए, बहुत ही बढ़िया हमारा ये तीखा चटपटा पानी बनकर रेडी हो गया है। अब हम बनाते हैं मीठा पानी, यानी इमली का पानी। तो इमली को मैंने एक घंटा सोक करने के लिए रखा था। तो देखिए, हाथों से थोड़ा उसको इस तरह से दबाते हुए मैंने इसके अंदर एक दो बीजे थी तो वो मैंने निकाल लिया है। अब हम क्या करेंगे, ये जो सारा इमली का पानी है, यानी ये जो सारी इमली है, इसको ना मैंने मसाले वाले जार में ही अच्छी तरह से पीस लिया है। इसमें ना अब एक चम्मच आपको सौंफ डालना है फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है सौंफ डालने से। देखिए, इस तरह से मैंने अच्छे से इसको पीस लिया है। बहुत अच्छा कलर भी आया है, सॉफ्ट स्मूथ मैंने इसका पेस्ट ही बना लिया है। चलिए अब इसको अच्छी तरह से हम छान लेते हैं।
तो इस तरह से छन्नी लेनी है और एक नीचे बॉल रखा है। अब ये सारा जो इमली का पल्प निकला है, इसको हम अच्छी तरह से छानेंगे। थोड़ा सा पानी डालकर इस तरह से छान लीजिए। सारे टिप्स और ट्रिक के साथ में इस रेसिपी को बनाया है और इतना चटपटा ये पानी बना है फ्रेंड्स, वीडियो पूरा देख लीजिए। तो देखिए, अच्छी तरह से पानी को छान लिया है। अब इस पानी को हम अच्छे से पकाएँगे। तो पकाते समय ना इसमें आप गुड़ डाल सकते हैं या फिर शुगर ऐड कर सकते हैं। मैंने गुड़ डाला है आधा कटोरी। गुड़ डालने से क्या है, इसका कलर भी बहुत अच्छा आता है और टेस्ट भी अच्छा आता है। तो हमारा सारा गुड़ बहुत अच्छी तरह से मेल्ट हो गया है। बस ये हो गया है पानी हमारा, ये रेडी हो गया है मीठा पानी। अब हम इसमें चिल्ड वाटर डालेंगे एक से डेढ़ ग्लास। अब इसमें आधा चम्मच हम नमक डालेंगे। आधा चम्मच मैंने जीरा पाउडर डाला है, ब्लैक सॉल्ट डाला है, थोड़ी सी हींग डालेंगे और फिर ना आधा कटोरी मैंने नमकीन बूंदी है, ये डाल देंगे और आधा ही चम्मच मैंने यहाँ पर पानी पूरी मसाला डाला है। थोड़ा सा जीरा पाउडर भी डालिए और आधा चम्मच चिली फ्लेक्स डाल देंगे। तो देखिए हमारा चटपटा मीठा पानी बनकर रेडी हो गया है। अब बनाते हैं आलू की चटनी। बॉईल आलू में हम डालेंगे सबसे पहले बारीक कटा प्याज, हरी मिर्ची, धनिया पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड किया है, थोड़ा सा चाट मसाला, मिर्ची पाउडर और बहुत सारा हरा धनिया डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। और फिर हम क्या करेंगे, तीखा और मीठा ये जो पानी है ये हम इस आलू की चटनी में डाल देंगे। बहुत ही बढ़िया अमेजिंग सा स्वाद आता है, एक बार ज़रूर ट्राई करिए। अब हम क्या करेंगे, बहुत ही बढ़िया तरीके से पूरियों को फ्राई करेंगे। ये किसी भी किराना शॉप में आराम से इस तरह से पानी पूरी की पूरियाँ मिल जाती है। अब देखिए, इनको ना बहुत ज़्यादा डार्क कलर में फ्राई नहीं करना है, इस तरह से लाइट कलर में ही निकाल लीजिए। इस तरह से खट्टी मीठी चटपटी पानी पूरी बनाकर ज़रूर ट्राई करिए। अच्छी लगी रेसिपी लाइक कर दीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए।